माइनक्राफ्ट का ओल्ड अकाउंट वर्क नहीं कर रहा तो सबसे पहले तुम लोगों को माइक्रोसोफ्ट वाली वेबसाइट के ओपर चले जाना है और अपने उस अकाउंट को लॉगिन करने का ट्राइ करना और इतना जरूर से याद रखना कि तुम लोगों को करना है फारगट पासबोर्ट के उपर अभी आगे आप लोगों को इमेल का जरूरत पढ़ने वाला है फारगट पासबोर्ट करने के लिए तो अगर आपके पास वह इमेल भी नहीं है तो आप लोग सीधा क्लिक कर सकते हो आई डोंट हैव एनी कोड वगे तो जैसे तुम यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो तुम्हें यहाँ पे कहेगा कि तुम अपनी यूई एमेल आईडी यहाँ पे अपनी सेब कर सकते हो जो जिसका तुम्हारे पास अभी के टाइम पे असेस भी होगा और तुम अपना न्यू पासबोर्ट फिल करके मजे से अपने अपना Old Account का डेटा सारा का जारा अपने new account में transfer कर सकते हो अगर अभी भी error देखने के लिए मिल रहा है तो chrome में चले जाओ three dots के उपे click करो settings में चले जाओ और वहाँ पे तुम लोगों को एक option देखने के लिए मिल जाएगा search setting का वहाँ पे search कर देना आप लोगो अब यह जो सारी तुम लोगों को जो id देखने के लिए मिल रही है जब तुम लोगों ने माइक्रोसॉफ्ट में तुम लोगों ने जब अपना account क्रियेट कर रहा हो जा फिर अपना account को लोग इन करते टाइम का है अब अगर तुम लोगों को यहां से तुम्हारा minecraft वाला Microsoft का account देखने के लिए मिल रहा है तो उसके side में ही तुम लोगों को password भी देखने के लिए मिलेगा तो वहां पे एक छोटा सा option होगा show password को वहां से उसे देख लो अच्छे से copy कर लो यहां से भी तुम्हारा account recover हो सकता है सबी trick को try करा, error देखने के लिए मिल रहा है, comment करो, अ देखने के लिए मिल रहा है तुम लोगों को मैं पूरी कोशिश करूँगा next video जल्दी लाने की और आज के लिए बस इतना ही, bye bye